गुरुत्वा करशन वहबल है जो सौर्य मंडल में सूर्य और अन्य ग्रहों को बांधे रखता है। यही वो ताकत है जो हमें और हर चीज को धर्ती की सतह से बांधे रखती है या धर्ती के केंद्र की तरफ खीचती है। हम सब न्यूटन की लोग प्रिय कहानी के बारे में जानते हैं कि जब वह एक सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे तो उनके सिर पर एक सेब गिरा और उन्होंने सोचना शुरू किया कि कोई भी वस्तु उपर से नीचे ही क्यों आती है जिसके बाद उन्होंने गुरुत्वाकर्शन के नियम का प्रतिपादन किया जिसके अनुसार किसी भी दो कणों के बीच कार्य करने वाला आकर्शन बल उन कणों के द्रव्यमान के गुनफल का समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग का व्युद्क्रमानुपाती होता है लेकिन कुछ ऐसी भी जगह है जहां गुरुत्वाकर्शन शून्य हो जाता है तो आज हम जानेंगे पृत्वी पर पांच ऐसे स्थान के बारे में जहां गुरुत्वाकर्शन काम नहीं करता है तो ये विडियो अंत तक जरूर देखे और हाँ ऐसे ही जानकारी भरे विडियो आपको मिलते रगे इसलिए हमारी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले एक मिस्ट्री स्पॉट सांता क्रूस कैलिफोर्निया इस जगह को 1949 में सर्वेक्षन करताओं के एक समूह द्वारा खोजा गया और 1940 में जॉर्ज प्राथेर के द्वारा जनता के लिए खोला गया था उनका कहना है कि जब उन्होंने इस जगह को धूंधा था तब उनको लगता था कि यहाँ पर कुछ अलग ताक्तें काम करती है उनका दावा है कि यहाँ के चुम्बकिये क्षेतर में कुछ अलग प्रकार की अन्यमित्ता है और यह चुम्बकिय अनियमित्ता 150 वर्ग फीट गोलाकार ख्षेत्र में देखने को मिलती है, जिसे मिस्ट्री स्पॉट भी कहा जाता है. यह एक ऐसी जगह है, जहां आपको गुरुत्वा कर्शन में अजीब सी अनियमित्ता देखने को मिलेगी जैसे की पानी का उपर की तरफ बहना, मैगनेटिक कमपास का विचित्र तरह से काम करना, लोगों का और चीजों का अकार में बदला. इस जगह पर आप बिना गीरे एक एंगल पर खड़े हो सकते हैं. दोग सेंट इगनास मिस्ट्री स्पॉट मिशिगन 1950 में जब कुछ लोग सर्वे कर रहे थे, तो अचानक से रहस्यमय तरीके से उनके उपकर्णों ने काम करना बंद कर दिया था. जब उन्होंने इस जगह का गेहन सुर्वेक्षन किया, तो उन्होंने पाया की. ऐसा सिर्फ 300 वर्ग फीट के एरिया में ही हो रहा था. सिर्फ इतना ही नहीं, इस छेत्र में जानवर भी आने से परहस करते हैं. यहाँ पर भी गुरुत्वा कर्शन ना होने के कारण कुछ विचित्र प्रकार की घटनाएं होती है, जैसे कि दिवार पर सीधा खड़ा होना, कई प्रकार के करतब भी लोग. कर सकते हैं, जैसे कुर्सी को दिवार पर रख कर बैठना जिसमें कुर्सी के दो पैर दिवार पर होंगे और दो हवा में हैना विचित्र, काफी देर यहाँ पर रुकने से आपको लगेगा की आपका सरहलका हो रहा है. इस जगहे पर चलते हुए आपको कुछ पेड़ दिख जाएंगे जो रहस्यमय तरीके से इस मिस्ट्री एरिया की तरह जुके हुए हैं. मिस्ट्री स्पॉट की तरह भी आप यहाँ एक एंगल पर बिना गिरे खड़े हो सकते हैं. साथ सी साथ वही सब भी दिखता है. जैसे की बाल का उपर की तरफ जाना और इतना ही नहीं उचाई पर जाने पर जगहे भी बदलती हुई नजर आती हैं. चार स्पूक हिल, फ्लोरिडा यह एक ऐसी जगह है जहां गाडिया अपने आप पहाड के उपर की तरफ खींची चली जाती है. अगर आप अपनी गाडी को बंद कर दें या निूट्रल कर दें तो आपको ऐसा लगेगा कि वह पहाड की तरफ खींची जा रही है. पांच, मैगनेटिक हिल्ले यह सड़क का एक छोटा सा मार्ग है जो लेह से कारगिल के करीब 30 किलोमीटर दूर स्थित है और लद्दाख के मैगनेटिक हिल के रूप में जाना जाता है. श्रीन करले राजमार्ग के इस विशेश भाग पर आप स्पष्ट रूप से सड़क को उपर की ओर बढ़ते देखेंगे. फिर भी अगर आप इंजन बंद कर देते हैं और न्यूटरल में अपना बाहन रखते हैं तो यह धीरे-धीरे हिलना शुरू कर देगा और 20 किलोमीटर प्रती घंटे की गती तक जा सकता है. मतलब की इस जगह पर भी आपकी गाड़ी न्यूटरल या रुके हुए होने के बावजूद भी पहाड के उपर की तरफ जाने. तो दोस्तों अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करे और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दे.